जय श्री राम। बहुत स्वागत है आपका आपके अपने बेहद खास कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ ACHARYA RAJ MISHRA। आज फिर से चर्चा करेंगे एक महत्वपूर्ण विषय पर। हमारे मीन राशि के प्यारे जातक जातिका, आपके लिए अगस्त का माह किस प्रकार का रहने वाला है, इस प्रकार की जानकारी देने आया हूं। मैं जानता हूं कि आप लोग वीडियो को बहुत ध्यान से देखते हैं, बहुत शेयर करते हैं। इस कारण से जब आपकी rashifal को हम बनाते हैं तो हम उस पर बहुत फोकस भी करते हैं। किस प्रकार रहेगा आखिर आपका ये जो अगस्त का महीना है। रात को 9 बजे प्रतिदिन लाइव आता हूं, दोपहर को 12 बजे आता हूं लाइव। आप मेरे साथ जुड़ करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। श्रावण में शिव महापुराण की कथा, शिव चरित्र कथा को लेकर के आ रहा हूं, तो आप लोग उसमें भी जुड़ सकते हैं। रुद्राभिषेक इत्यादि होगा, उसमें भी भाग ले सकते हैं। चलिए बात करेंगे क्या परिस्थितियां रहेंगी। एक तो आपके राशि स्वामी स्वयं आपकी राशि में गोचर करने वाले हैं। सेकंड हाउस के अंतर्गत मंगल राहु गोचर करेंगे। फोर्थ हाउस में शुक्र का गोचर, सूर्य 17 तारीख तक फिफ्थ हाउस में गोचर करेंगे, सिक्स्थ हाउस में बुध गोचर करेंगे, इलेवेंथ हाउस में शनि एंड एट्थ हाउस के अंतर्गत केतु गोचर करेंगे। आपके लिए इस माह क्या ऐसा रहने वाला है जिस पर आप प्रमुखता से फोकस करने वाले हैं, प्रमुखता से आप किस पर ध्यान देंगे? एक तो आप इस महीने अपने सम्मान, खोई हुई जो मान सम्मान है, जो प्रतिष्ठा है, उसको सुधारने के लिए इस माह बहुत चिंतित रहेंगे। उसको सुधारने का प्रयास करेंगे और वो सुधरेगी भी। खोई हुई मान सम्मान यश प्रतिष्ठा जो है उसको वापस पाने के लिए आप प्रयास करेंगे और वो उसमें आपको सफलता भी प्राप्त होगी। कुछ नए और महत्वपूर्ण लोगों के साथ आपकी मुलाकात भी होगी, जिनके साथ भविष्य को लेकर के आप प्लान करेंगे और वो प्लानिंग आपकी अच्छी रहने वाली है। साथ में और चीजें ध्यान रखिए, आपका ट्रांसफर आप जहां नहीं चाहते हो ऐसी जगह हो जाए, ऐसा संयोग भी इस महीने में नजर आ रहा है यदि आप नौकरी करते हैं। आर्थिक दृष्टिकोण से किसी ऐसे चीज पर इन्वेस्ट हो जाने का संयोग है। पैसा अचानक आएगा, ध्यान रखिएगा, धन अचानक आएगा, लेकिन उस धन को कहीं ऐसी जगह लगा देंगे जिसके कारण आप बाद में पछतावा करेंगे, पछताएंगे कि मैंने ये गलत जगह पर पैसा लगा दिया। जो बता रहा हूं इसको पेपर पेन में नोट, पेन पेपर लेकर नोट कर लीजिए, ताकि भविष्य में जब इस प्रकार हो तो आप याद रख पाएं कि गुरुजी ने इस इस माह पे ये नहीं करने के लिए कहा था, मैंने किया और मुझे उसका नुकसान हुआ। तो पैसा आएगा, लेकिन उसका इन्वेस्टमेंट बड़ी सोच समझ करके करना है पैसे को। पैसा आए तो बहुत उछलने की आवश्यकता नहीं है, लोगों से मत बताइए, नहीं तो आपको नुकसान होगा। घर में खटपट रहने के कारण, घर में लड़ाई झगड़ा होने के कारण मन आपका परेशान रहेगा, मन आपका अशांत रहेगा। किसी को ऐसे शब्द आप बोल देंगे या किसी ऐसे क्षेत्र में हैं जहां पर आप ऐसे किसी भाषा का प्रयोग कर लेंगे जिसके कारण आप ही जीवन में परेशान होंगे।
कोई ऐसी पोस्ट सोशल मीडिया पर, कोई ऐसी भाषा कहीं पर, या किसी को अपने ही रिश्तेदार इत्यादि के अंतर्गत कुछ ऐसे शब्द बोल देना जो आपको पूरे समय परेशान करता रहे, इस प्रकार का संयोग आपकी राशि के अंतर्गत है। तो शास्त्र कहता है बिना विचारे जो करे सो पाछे पछताए, और काम बिगाड़े आपनो जग में होत हंसाए। इसलिए किसी भी बात को कह के कहते हैं पहले तौलिए फिर बोलिए, सोच समझ करके फिर शब्दों का प्रयोग कीजिए तो आपके लिए बेहतर रहेगा। तो कुटुंब की परिस्थिति को लेकर के ध्यान देना है, अपने शब्दों को लेकर के ध्यान देना है, इन्वेस्टमेंट को लेकर के स्पेशली जरूर ध्यान देना है। इस महीने अपने प्रिय से या प्रियतमा से मुलाकात होने वाली है और आप अपने दिल की बात कहने वाले हैं या कहने वाली हैं, यानी प्यार का इजहार इस महीने आप जरूर करने वाले हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा 17 तारीख से पहले ये रिस्क नहीं लीजिएगा। 17 तारीख से पहले करेंगे तो आपको नुकसान होगा। 17 तारीख के बाद आप जिनको चाहते हैं या जिनको चाहती हैं उनके साथ आपकी मुलाकात होने वाली है, उनके साथ आपकी बात होने वाली है और हृदय की बात कह दीजिए, इस बार वो भी आपकी बात को सुनेंगे या सुनेंगी और आपका कार्य हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमें जरूर करना है। बच्चे कुछ अच्छी उपलब्धि प्राप्त करेंगे जिस कारण से मन प्रसन्न रहेगा, लेकिन उन्हीं की तरफ से कही गई बातें आपके दिल को झकझोरेंगी भी, परेशान भी करेंगी। ऐसी परिस्थितियां भी जरूर नजर आ रही है। देखा जाए जीवन साथी के साथ अगर इस माह संबंध को लेकर के बात किया जाए, विवाह इत्यादि तय होने की बात की जाए, तो जैसे ही बुध 20 तारीख को बदलेंगे, 20 से 31 तारीख के बीच में इस माह आपका विवाह तय होने वाला है। जीवन साथी के साथ अगर वाद विवाद चल रहा है तो आप ये मान लीजिए कि ये 20 से लेकर के 31 तारीख का समय आपको प्राप्त होगा, जब आप अपने जीवन साथी के साथ बातचीत करके अपने वाद विवाद को पूरी तरह से दूर कर सकते हैं, उसको सुलझा सकते हैं। इस प्रकार का समय निश्चित रूप से आपको प्राप्त होगा, ऐसा नजर आ रहा है। तो परमात्मा की कृपा आप पर बनी रहे, हमारी यही शुभकामना रहती है। व्यापार में नए अवसर बढ़ाने के उसको प्राप्त होंगे, आपको नौकरी में भी कुछ नए, नए अवसर प्राप्त होंगे। शेयर मार्केट इत्यादि से लाभ का संयोग दिख रहा है। विदेश यात्रा के लिए समय अच्छा रहेगा। माह के स्टार्टिंग में जीवन साथी के स्वास्थ्य में दिक्कतें आने से आपका मन प्रसन्न परेशान रहेगा। आखिर क्या उपाय इस माह आपको करना चाहिए? किसी ब्राह्मण को पीले वस्त्र जरूर दान करें, यदि आप चाहते हैं अच्छा हो। पीले वस्त्र दान करेंगे आपके लिए लाभप्रद होगा। शुभ अंक आपके लिए रहेगा 7, यानी महीने की 7 तारीख, महीने की 16 तारीख, महीने की 27 तारीख, 7, 16 और 27, ये 3 तारीख इस महीने की ऐसी होंगी जब आपके जीवन में कुछ महत्वपूर्ण घटित होगा। कोई भी शुभ काम, कोई अच्छा काम करना चाहते हैं तो इन तारीखों को आप सेलेक्ट कर सकते हैं, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ रंग आपके लिए पीला रहेगा। परमात्मा का आशीर्वाद बना रहे, इन्हीं शुभकामना के साथ इस वाणी को विराम देता हूं। जय श्री राम, बहुत धन्यवाद।